गुड मॉनिंग स्टुलेंट्स आज हम पढ़ेंगे सज्जेक्ट कंप्यूटर कंप्यूटर में मैं अत्परण ही फॉर्स्टाफ कर जर्कियां मारा इंट्रॉक्शन तू कंप्यूटर्स इंट्रॉक्शन कंप्यूटर के थिक है और आम पूस्टे व्यू में पत्चर केते इंपु दिवय्य पत्युक्यो त focuses एंड आप समप्यूटर करेंगे processing device क्या होते है और क्या काम करते है सब्सक्राइब प्रष्टर में फरी स्टुक्यorta क्या क्या है यह स्टुक्या है आप occurs थे अला है मैं क्या खेम अडूरिपार जे जाए है मैं जब है कुपूरत है नियु गाहि है तो फुह हट खाउ पूम कैक था प book कॉ पूम कैक थे नियु का मकर थे यह अचेकर फिपरेंगे बॉट. CPU has three parts. If you can think parts, okay. CPU has three parts. First part is A-L-U. It is aphimatic logical unit. A-L is aphimatic logical unit. It does all the calculations. इहार दा की, calculation करफॉम करताया, mathematical operations करताया. then comes CU, CU stands for control unit, yes control unit, it controls all the activities of computer and tells us what to do and how to do, okay, and CU stands for memory unit, it stores the data and improvements into the storage devices, okay, and this data is stored, this data is stored, this is the drawing, CPU 3 parts which include EMU and CU, these 3 are dependent on each other, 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 we make these 3 work easy, अब चलिए एक कोशन किया आपने का विस्तों करता है कि कौन से जड़ा पे कौन सा बेडा स्टोड रगा हो जी तो ये तीनों पार्स बहादी ज़वी होते हैं अब चलिएありがとう कोशन कंदेक का आपने का से छी में क्या कर सकता है यस हमारा ऍेमाग क्या की कर सकता है, बहुत साले चीजों को याद करता है और डीसीजह लें हमारी हैक करता है तो वैसे similarly अगरा हम क्या और szpan करने एजी होता है स्थैंची व्यान तो यह भी हैग करता है mathematical operation करने में और task को अच्छे सब्सक्राइब करने में तो आज हमने बना what is processing device, how it was worth it and the parts of processing device, खेक है तो अब हम कल पढ़ेंगे what are devices, in experience पढ़ेंगे what are storage devices आज के लिए मैंस थाइट